Hello everyone and welcome back to Eynsomniacs Studios. मेरा नाम है जतिन और आज इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ कौन से बेस्ट Laptops हैं Music Production के लिए मेरी नज़र में। सो, जैसा कि आपको पता होगा कि कल मैं लाइव आया था एंड वहाँ पे कमेंट आया था। सो, मैंने बोला था कि मैं नेक्स्ट वीडियो बना दूंगा। नेक्स्ट वीडियो मतलब आज थोड़ा सा वीडियो लेट मिल जाएगा आपको, तीन बजे के बाद ही मिल पाएगा, लेकिन वीडियो ज़रूर मिल जाएगा। और आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कौन से बेस्ट Laptops हैं Music Production के लिए मेरे अकॉर्डिंग। सो सारे के सारे Laptops मैंने यहाँ पे आपको शो करे हैं और डिस्क्रिप्शन में उनके लिंक्स हैं, साथ में मेरी एक ब्लॉग पोस्ट का भी लिंक है, सो वहाँ पे भी आप चेक कर सकते हो। वहाँ पे जो स्पेसिफिकेशंस हैं मैंने वहाँ पे मेंशन कर दिए हैं, थोड़ी सी जो मेजर मेजर स्पेसिफिकेशंस हैं। सो विदाउट वेस्टिंग टाइम सीधा चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पे।
सो गाइज़, यहाँ पे जो मैं आपको Laptops शो करूँगा, आपको Laptops बताऊँगा, वो अमेज़ॉन पे बताऊंगा। सो सबसे पहले चलते हैं अपनी फर्स्ट कैटेगरी जो है वो है I three, उसकी तरफ। सो यहाँ से पहला स्टार्टिंग है एंड अगर आपका बजट ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के अंदर है सो आप ये लैपटॉप ले सकते हो, लेनोवो का IdeaPad S one forty five A M D. So यहाँ पे इसमें आप देख सकते हो क्या इसकी कॉन्फ़िगरेशन है। फिफ्टीन पॉइंट सिक्स इंच की आपको एलईडी स्क्रीन मिलती है, H D thin light laptop है, फोर जी बी RAM है, वन टी बी इसकी हार्ड ड्राइव है और विंडोज़ टेन के साथ आता है। और जो टोटल वेट है इसका वो है one point eight five K G. So काफ़ी लाइट वेट लैपटॉप है ये एंड ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के अंदर ये एक सही ऑप्शन रहेगा। एंड प्राइस यहाँ पे आप एग्जैक्टली देख सकते हो ट्वेंटी फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड है इसका। एंड कई बार हो सकता है कि सेल भी हो, सो आपको वहाँ पे कम भी प्राइस इसका मिल सकता है। नेक्स्ट कैटेगरी की तरफ चलते हैं। सो यहाँ पे आती है थर्टी फाइव थाउजेंड के अंदर वाली कैटेगरी एंड यहाँ पे जो है वो है एसस की तरफ से वीवो बुक फोर्टीन एंड यहाँ पे इसका मॉडल नंबर आप देख सकते हो। इसमें आपको कोर I three मिलता है, सेवेंथ जनरेशन प्लस फोर्टीन इंच की स्क्रीन मिलती है, फुल एच डी, साथ में लाइट वेट लैपटॉप है ये भी। यहाँ पे आपको फोर जी बी RAM मिलती है, वन टी बी हार्ड ड्राइव मिलती है, विंडोज़ टेन मिलते हैं, इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स है इसमें और इसका जो वेट है वो है one point five zero K G and इसकी प्राइस आप देख सकते हो thirty three thousand seven hundred ninety nine है। सो थर्टी फाइव थाउजेंड के अंदर ये एक बेस्ट बाय है। अब जो नेक्स्ट लैपटॉप है वो भी सेम है लेकिन थोड़ा सा डिफरेंट है। सो हम यहाँ पे चलते हैं एंड आप यहाँ पे देख सकते हो जो बजट है अब थोड़ा सा बढ़ गया है। यहाँ पे बजट हो गया है थर्टी सिक्स थाउजेंड फोर हंड्रेड सेवेंटी, लेकिन अब आप देखोगे ये भी I three है लेकिन इसमें क्या डिफरेंस है, ये है एट जनरेशन एंड यहाँ पे आपको फिफ्टीन पॉइंट सिक्स इंचेस की ही स्क्रीन मिल रही है। ये भी लाइट वेट लैपटॉप है लेकिन यहाँ पे फोर जी बी RAM है और साथ में two fifty six G B S S D है। वहाँ पे हमको मिल रही थी हार्ड ड्राइव वन टी बी की, आप देख सकते हो यहाँ पे। एंड जो स्क्रीन स्क्रीन साइज़ है वो भी 14 इंच है एंड यहाँ पे स्क्रीन साइज़ भी बढ़ गया है, 15.6 हो गया है। सो, अब जब इसका स्क्रीन साइज़ बढ़ गया है तो थोड़ा सा वेट भी यहाँ पे आपको ज़्यादा देखने को मिलता है, जो कि है 1.70 केजी। सो ज़्यादा नहीं है 1.7 भी, बट अगर कंपेयर करें पिछले वाले से, सो वहाँ पे था 1.5 केजी एंड यहाँ पे आपको 200 ग्राम्स का फ़र्क मिल रहा है। अगर आपका बजट अलाउ करता है सो मैं आपको यही वाला लैपटॉप रिकमेंड करूँगा इसकी बजाय, क्योंकि यहाँ पे आपको एक जनरेशन कम भी मिल रही है, प्लस स्क्रीन साइज़ भी है और यहाँ पे आपको SSD मिल रही है, सो काफ़ी ज़्यादा फास्ट भी है ये। सो 35 से अगर थोड़ा सा आगे कर सकते हो, बजट इंक्रीज़ कर सकते हो, सो ये वाले लैपटॉप की तरफ आप जा सकते हो। सो नेक्स्ट कैटेगरी की तरफ चलते हैं। सो यहाँ पे आई फाइव की कैटेगरी एंड यहाँ पे Lenovo IdeaPad S one forty five. So Intel i five tenth generation का इसमें Processor है। स्क्रीन साइज़ आपको मिलता है 15.6 इंचेस का, फुल एच डी स्क्रीन है और थिन है, साथ में ये लाइट वेट लैपटॉप है। एंड यहाँ पे आपको eight G B RAM, one T B hard drive और साथ में विंडोज़ टेन मिलता है और इसमें ऑफिस 2019 भी आपको मिलता है और इसका जो वेट है वो अप्रॉक्सीमेटली 1.85 के जी है। अगर आपका बजट अलाउ करता है 45,000 सो आप ये लैपटॉप ले सकते हो, बेस्ट लैपटॉप है। नेक्स्ट लैपटॉप की तरफ चलते हैं। सो यहाँ पे हमारे पास है आई फाइव की ही कैटेगरी से एच पी का लैपटॉप। अब आप सोचोगे कि एच पी का लैपटॉप मैं क्यों यहाँ पे रख रहा हूँ, बाकी ये तो सारे न्यू है, बाकी एच पी का तो ये थोड़ा पुराना मॉडल भी है। सो एच पी मैं खुद यूज़ कर रहा हूँ एंड यहाँ पे जो मेरे पास भी है लैपटॉप वो है आई फाइव एंड थोड़ी सी कॉन्फ़िगरेशन उसमें डिफरेंट है एंड मैंने बाद में भी अपग्रेड किया था। सो यहाँ पे आपको जो ये लैपटॉप मिल रहा है वो है एच पी की तरफ से एट जनरेशन का इसमें Processor है, आई फाइव Processor एंड यहाँ पे आपको eight G B RAM, two fifty six G B S S D और साथ में विंडोज़ टेन मिल रही है। साथ में आपको माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस भी मिलता है, जो कि आपके इतने काम का नहीं है, बट फिर भी आप इसमें थोड़ा बहुत अपना पर्सनल काम भी कर सकते हो ऑफिस का, या फिर अगर आप स्टूडेंट हो सो आप ऑफिस पे काम कर सकते हो। एंड यहाँ पे जो इसकी प्राइस है वो है 50,990। वैसे मैं अगर आप मेरा इसमें पूछोगे सजेशन सो एच पी बेस्ट है, बाकी आप एसर भी ले सकते हो, एसस भी ले सकते हो, एसस भी अच्छा है। एंड एम एस आई की अगर बात करते हैं सो मैं आगे चल के आपको बताता हूँ और भी लैपटॉप्स। तो नेक्स्ट पे चलते हैं। सो यहाँ पे हमारे पास आई सेवन की कैटेगरी आ जाती है एंड यहाँ पे जो मैंने लैपटॉप आपके लिए चूज़ किया है वो है एसर एस्पायर थ्री।
ये एट जेन का Processor है, i seven processor, screen size है 15.6 inches, full H D screen है, लाइट वेट लैपटॉप है ये भी। एट जी बी की RAM मिलती है, वन टी बी हार्ड ड्राइव है, विंडोज़ टेन मिलता है साथ में आपको, और साथ में यहाँ पे आपको Graphics Card भी मिलता है टू जी बी का, और इसका जो वेट है वो है वन पॉइंट नाइन के जीज एंड इसकी जो प्राइस है वो है fifty one thousand nine hundred ninety. So अगर आपका बजट अलाउ करता है तब फिफ्टी टू थाउजेंड का, सो आप इस लैपटॉप को ले सकते हो। सो, अगर नेक्स्ट कैटेगरी की बात करें, सो यहाँ पे जो सीरीज़ आने वाली है, मतलब मैं आपको जो शो करने वाला हूँ वो थोड़ी सी ज़्यादा एक्सपेंसिव है और परफॉर्मेंस वाइज भी काफ़ी अच्छी है, जो कि सीरीज़ है गेमिंग Laptops की। सो गेमिंग Laptops पे चलते हैं एंड यहाँ पे हमारे पास है M S I gaming G L sixty five nine S C K. So पूरा इसका ये मॉडल नंबर है, आप देख सकते हो। एंड यहाँ पे आपको जो Processor मिलता है वो है कोर आई सेवन इंटेल की तरफ से, जो कि आता है नाइन्थ जनरेशन का Processor है। स्क्रीन साइज इसका है 15.6 इंचेस का, एट जी बी इसमें RAM है, पाँच सौ बारह जी बी इसमें N V M E S S D है एंड साथ में आपको विंडोज़ टेन मिलता है और साथ में Graphics Card भी है जो कि है sixteen fifty four G B का। एंड यहाँ पे जो इसका वेट है वो है टू पॉइंट थ्री के जीज़ के अप्रॉक्स और जो इसकी प्राइस है वो है अप्रॉक्सीमेटली एट्टी फाइव थाउजेंड। ये जो प्राइस है ये काफ़ी ज़्यादा है जो पहले Laptops दिखाए हैं मैंने, लेकिन अगर आप परफॉर्मेंस कंपेयर करोगे गेमिंग Laptops की जो परफॉर्मेंस है वो ज़्यादा ही निकलेगी जो पहले के Laptops मैंने आपको दिखाए हैं। सो ये नॉर्मल यूज़र के लिए होते हैं ये वाले जो Laptops हैं, बट ये जो लैपटॉप है ये गेमिंग के लिए बनाया जाता है और यहाँ पे जो परफॉर्मेंस होती है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी होती है। नीचे इसके जो आप स्पेसिफिकेशंस देख सकते हो, सो इसकी कोर स्पीड आप देख सकते हो 4.5 गीगाहर्ट्ज़। एंड अगर आप कंपेयर करोगे पुराने जो यहाँ पे मैंने आपको Laptops दिखाए थे वो थोड़े से पुराने वालों की कम होगी एंड यहाँ पे जो गेमिंग लैपटॉप है उसकी ज़्यादा होगी। सो, अगर आपका बजट अलाउ करता है 85,000 सो आप इसकी तरफ जा सकते हो। सो नेक्स्ट लैपटॉप की तरफ चलते हैं। सो वो भी है एम एस आई की तरफ से ही एंड यहाँ पे भी आप देख सकते हो यहाँ पे आपको कोर आई सेवन नाइन जनरेशन का ही Processor मिलता है। 15.6 इंचेस इसका स्क्रीन साइज है, एट जी बी RAM है, वन टी बी हार्ड ड्राइव है और साथ में आपको मिलती है two fifty six G B N V M E S S D. Windows ten भी साथ में है, Graphics Card है 1660 Ti जो कि है छः जी बी का Graphics Card एंड यहाँ पे आपका जो वेट है लैपटॉप का वो है two point two two K G. So यहाँ पे ये वाला जो लैपटॉप है ये है नाइन्टी थाउजेंड का, इससे थोड़ा सा ही ज़्यादा है, लेकिन मैं आपको प्रेफर करूँगा कि आप ये वाला लैपटॉप लो। और अगर आपको गेमिंग लैपटॉप लेना है सो इसमें आई फाइव का भी एक ऑप्शन है, सो आप यहाँ पे भी देख सकते हो। ये अभी करेंटली अनअवेलेबल है इसलिए मैंने नहीं बताया था, बट आप जाके चेक कर सकते हो। यहाँ पे इसकी प्राइस अभी नहीं आ रही है।
अगर आप देखो इसको as a gaming laptop so i five आप इसको ले सकते हो। फिलहाल बात करते हैं कोर आई सेवन की। सो नाइन्टी थाउजेंड में ये बेस्ट है क्योंकि इसमें Graphics Card भी है। सो अब अगर आप अपनी वीडियोस भी इसमें एडिट करते हो सो Graphics Card है बहुत ईजिली हो जाएगा। और ये जो Graphics Card है ये पर्सनली मैं खुद यूज़ कर रहा हूँ, बट मेरा जो है वो पीसी में लगा हुआ है। 1660 Ti Graphic Card है, बहुत अच्छा Graphics Card है। सो ये लैपटॉप तो मेरे तरफ से बेस्ट बाय है अगर आपका बजट अलाउ करता है नाइन्टी थाउजेंड का तो।
सो गाइज आई होप आपका जो क्वेरीज थी, आपके जो क्वेश्चंस थे कि कौन से laptops हमें लेने चाहिए Music Production के लिए, वो आज इस वीडियो में पूरे हो गए होंगे, आपको उनके आंसर्स मिल गए होंगे। अगर आपके मन में और भी कोई डाउट है या क्वेरीज है सो कमेंट सेक्शन खुला है, आप पूछ सकते हो। सो अगर वीडियो अच्छा लगा है सो वीडियो कर देना लाइक, चैनल को कर देना सब्सक्राइब, प्लस ये वीडियो शेयर भी कर देना अपने फ्रेंड्स के साथ सो that उन्हें भी नॉलेज मिल जाए। सो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।